प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हर एक मुद्दे पर अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं, हर एक मुद्दे पर अपनी आवाज़ उठाते हैं, यहाँ पर महाराष्ट्र सरकार के सरकार पर अभी तक एक बयान तक नहीं आया है पीएम मोदी का, क्या कहेंगे इस पर?
नरेंद्र मोदी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो उस एक ऐसे अवसर का जो है वेट कर रहे होंगे, देश के गृह मंत्री हों चाहे देश, क्योंकि अभी गृह मंत्री ने पीछे एक चैनल के इंटरव्यू में भी बड़े कैंडिडली बोला था कि हम जो है लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप राज्यपाल की जो रिपोर्ट आएगी उसके अनुसार जो है हम पश्चिम बंगाल के अंदर जो है राष्ट्रपति शासन लगाने की व्यवस्था के बारे में सोचेंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
जब वो अगर बंगाल के अंदर हो सकता है तो निश्चित रूप से जो है महाराष्ट्र के अंदर वो होना चाहिए, क्योंकि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने लोकतंत्र का चीरहरण करने की कोई कसर नहीं छोड़ी है।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। जी, जी।
लोकतांत्रिक व्यवस्था को तार तार करने का जो काम किया है वो देश के इतिहास में जो है Uddhav Thackeray ने जिस प्रकार से बर्बरता, राजनीतिक बर्बरता की तमाम सीमाएं पार कर दी हैं, वो आज देश के सामने है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
और निश्चित रूप से मुझे लगता है कि देश के प्रधानमंत्री एक सही वक्त के इंतजार में हैं और वो सही रिपोर्ट्स के इंतजार में हैं।
हम्म।
पिछले छह वर्षों के इतिहास में आप देखिए, पॉलिटिकल वेंडेटा का हमने वो भी एक काल देखा जब जो है अमित भाई शाह के ऊपर तमाम जो है फर्जी केस लाद कर जो है उनको गुजरात से बाहर कर दिया कर दिया था।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पर आज इसी देश के अंदर पॉलिटिकल वेंडेटा का एक भी उदाहरण अगर पिछले छः साल में अगर कोई बता दे तो हम उनकी बात मान जाएं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
इस देश के अंदर लोकतांत्रिक व्यवस्था को, लोकतांत्रिक लोकतंत्र की नींव को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जो है कटिबद्ध हैं और उनकी तमाम नीतियों से ये चीज़ आज देखने को मिल रहा है और जनता जो है उनके नेतृत्व को स्वीकार कर रही है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
और हम आशान्वित हैं कि आने वाले दिनों में निश्चित रूप से जो है बंगाल में जो जनता पीड़ित है, जो त्रस्त है, जो महाराष्ट्र की जनता पीड़ित और त्रस्त है, उनको न्याय दिलाने के लिए ये केंद्र की सरकार कोई ना कोई मजबूत कदम उठाएगी और देश की उन तमाम सरकारों को एक मैसेज देने का काम करेगी।
हम्म, जी। जी, जी। जी। जी, देखिए उद्धव सरकार में जो भी कारनामे हो रहे हैं उससे जनता तो पीड़ित है ही महाराष्ट्र की, लेकिन जो गठबंधन की सरकार है एनसीपी और कांग्रेस, वो भी अब उसका पल्ला झाड़ रही है शिवसेना से। वो कह रहे हैं कि शिवसेना बहुत ही छोटा काम कर रही है, गलत कर रही है। जो काम BJP को करना चाहिए था, जो शब्द BJP को बोलने चाहिए थे शिवसेना के लिए, वो एनसीपी और कांग्रेस बोल रही है। यानी कि एनसीपी कांग्रेस तो अपना पल्ला झाड़ ही रही है। तो क्या BJP इंतजार कर रही है कि फिर से गठबंधन बनाया जा सके या प्रोपेगेंडा चलाया है क्या?
देखिए, जितनी मेरी राजनीतिक समझबूझ है, मुझे तो एक प्रतिशत भी नहीं लगता कि महाराष्ट्र के अंदर जो है शिवसेना और भाजपा का कोई गठबंधन फिर से हो भी सकता है।
हम्म, हम्म। जी, जी।
होना यूं नहीं चाहिए, क्योंकि मैं इस पूरे के पूरे प्रकरण को 2014 के बाद से एनालिसिस करता हुआ आ रहा हूं।
हम्म,
किस प्रकार इतने पुराने गठबंधन को तोड़कर और अपनी जो है एक हनक में, अपने एक एरोगेंस में Uddhav Thackeray और उनके बेबी पेंगुइन ने जो है भाजपा के साथ गठबंधन तोड़कर जो है सोलो जाने का निर्णय किया।
हम्म। हम्म। जी, जी।
बहुत अच्छी बात है, आप जाइए, जनता के बीच में जाएंगे ही तभी तो आपको अपनी औकात पता लगेगी।
हम्म। बिल्कुल।
और जनता ने उनकी औकात उनको दिखा दी कि भैया आपकी औकात यही है, चालीस पचास पचपन, इससे ऊपर आपकी औकात नहीं है।
हम्म।
और जब उनको लगा कि भैया अब जनता ने हमें आईना दिखा दिया है तो वापस वो नरेंद्र मोदी जी की गोदी में जो है अपने 19 साल पुराना रिलेशन 19-20 साल पुराना रिलेशन की दुहाई देकर वो दोबारा उनकी गोदी में बैठकर उन्होंने पाँच साल तक सत्ता की मलाई चाटी।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी जी।
अब सत्ता की मलाई चाट ली, फिर उसके बाद आया लोकसभा का चुनाव।
हम्म। जी।
तो कहीं ना कहीं अगर लोकसभा चुनाव के रिजल्ट को अगर हम देखें तो उस रिजल्ट वाले दिन पूरे देश में सबसे ज्यादा उतरे हुए चेहरे दो व्यक्तियों के थे, एक थे नीतीश कुमार और दूसरे थे Uddhav Thackeray.
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म
क्यों? क्योंकि उनको लगता था कहीं ना कहीं जो है भाजपा 250-260 में सिमट जाएगी और हमारे पास जो है जो सत्ता के केंद्र की चाबी होगी और हम जो है कहीं ना कहीं हम भाजपा को जो है प्रेशराइज करने का प्रयास करेंगे कि हमारे मन मुताबिक का प्रधानमंत्री होना चाहिए वगैरह वगैरह।
हम्म हम्म। हम्म।
ये पॉलिटिकल गलियारों की जो जो तमाम संभावनाएं हैं, मैं आज उसको आपके चैनल के माध्यम से देश के बीच में रख रहा हूं।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आप सोचिए, जिस पार्टी का पिछले लोकसभा में इतना बुरा प्रदर्शन हो और उसके 17 और 18 सांसद जीत के आ जाएं तो उसको तो खुशी के मारे पागल हो जाना चाहिए था।
हम्म हम्म। जी। बिल्कुल।
और उनके चेहरे ऐसे लुटे पिटे सल्तनत के शहंशाहों की तरह थे जैसे उनके अभी किसी ने जो है चोरी चकारी कर ली हो।
हम्म हम्म
तो उसके बाद जब उन्होंने देखा कि हमारी तो कोई रेलेवेंसी नहीं है, फिर उसके बाद जब भाजपा की तरफ से जो है एक एक मंत्री के शपथ के लिए न्योता दिया तो नीतीश कुमार का जो अहंकार था वो वहां पर भी दिखा, बोला नहीं नहीं हमारा जो है कोई व्यक्ति जो है मंत्री पद की शपथ नहीं लेगा।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो कहा ठीक है नहीं लेना तो मत लो, आप एलाइज के पार्ट हो, एलाइज के पार्ट रहो।
बिल्कुल। हम्म।
और उसके बाद जिस प्रकार से फिर से शिवसेना विधानसभा चुनाव में गई और उसके बाद उसने किस प्रकार से भाजपा को जो है सीएम पोस्ट के लिए, आप बताइए ये बड़ा भाई छोटा भाई कब तक चलेगा?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
जब जब तक आप बड़े भाई वाली भूमिका में थे तब तक आपको वो सम्मान मिला।
हम्म हम्म। जी।
आज जनता का समर्थन जब भाजपा के साथ है, जब भाजपा लीडरशिप की पोजीशन में है और आपको तो इतने सारे मंत्रालय दिए ही गए थे, और उसके बाद भी यदि आपके अंदर एक एक जो जो सत्ता की हवस थी अगर आपकी वो पूरी नहीं हो रही है, और उसके पीछे एक बहुत बड़ा एक स्ट्रैटेजिस्ट था, उसने बोला कि भैया ये देखो लोकसभा का चुनाव है और सत्ता का केंद्र तो आपको ही बनना है, पर आप इनके साथ चुनाव लड़ो, नहीं तो इतनी बुरी गत हो जाएगी कि आप समझ नहीं पाओगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म।
उसका कैलकुलेशन बिल्कुल सही था।
जी जी।
भाजपा 140 सीटों पर चुनाव लड़ती है और 105 पर जीतती है, लगभग सत्तर सत्तर प्रतिशत की सफलता।
हम्म।
यदि भाजपा अकेले चुनाव लड़ती तो निश्चित रूप से पूर्ण बहुमत की सरकार बनाती, पर वो जो उनका पीआर स्ट्रेटजिस्ट था वो पूरी की पूरी जो नब्ज थी महाराष्ट्र की जनता की उसको भांप चुका था।
बिल्कुल। जी जी।
उसने कहा कि भैया साथ में लड़ लो, कुछ सीटें आ जाएंगी, उसके बाद जो है इनको इमोशनल अत्याचार करते रहना।
हम्म।
और वो तो बैठे ही हैं दो लक्कड़ बग्गे, वो तो इस जुगत में ही है कि मोदी रोको अभियान पूरे देश में चला रहे हैं, वो तो किसी के भी साथ जा सकते हैं।
जी जी। बिल्कुल। हम्म।
तो यही बानगी हमने देखी उस सत्ता की डेस्परेशन में शिवसेना ने जो है वहां पर इमोशनल ब्लैकमेल करना शुरू किया।
हम्म।
महाराष्ट्र में जो है दो महीने तक एक राजनीतिक अस्थिरता की स्थिति बनी रही और जो एक बेमेल गठबंधन की सरकार बन गई।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म।
जिस पार्टी ने जिंदगी भर बाला साहब को पानी पी पी कर कोसा, उसकी गोदी में में जाकर जो है Uddhav Thackeray ने अपनी राजनीतिक आत्महत्या कर ली।
हम्म। हम्म हम्म
अब राजनीतिक आत्महत्या का आलम यह है, आज अगर शिवसेना अपना इंटरनल सर्वे करा के देख ले तो शिवसेना को अपनी औकात पता लग जाएगी कि 20 से 22 विधायक नहीं जीत सकते।
हम्म। जी जी। बिल्कुल।
इसका एक उदाहरण और इसको जो है प्रमाणित करता हुआ मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूं।
जी जी।
उनका एक मुखपत्र है सामना, और सामना में संजय राउत ने अभी पिछले 15-20 दिन पहले एक बात लिखी कि जो है ब्रांड ठाकरे के ऊपर इतना बड़ा आघात हो रहा है और राज ठाकरे क्यों चुप हैं?
हम्म। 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 हम्म।
अरे भैया, तुम्हें राज ठाकरे की बड़ी जल्दी याद आ गई।
हम्म हम्म।
वही राज ठाकरे जिसको तुमने मातोश्री से धक्के मार के बाहर निकाला, वही राज ठाकरे जिसको तुमने एक ऑल्टरनेट जो है पॉलिटिकल पावर बनने के लिए मजबूर कर दिया, जिस राज ठाकरे को तुमने महाराष्ट्र की सड़कों पर आने के लिए मजबूर कर दिया।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। हम्म।
और जब दिल्ली चुनाव के रिजल्ट के दो दिन बाद मेरे ख्याल से उन्होंने एक बहुत बड़ी रैली करी, अपने पार्टी को रीडिजाइन, रिफॉर्म, रिफर्बिश किया और उन्होंने महाराष्ट्र की सड़कों पर दिखा दिया कि राज ठाकरे भी कोई माइट है।
हम्म। जी बिल्कुल। बिल्कुल।
और उसके बाद आज जब संजय राउत और Uddhav Thackeray को लगा कि ये जो हमने कांग्रेस और एनसीपी के साथ जो सरकार बनाकर अपनी जो मतलब उल्टी गिनती है वो शुरू कर ली है, हमारी जो राजनीतिक जड़ें हैं कहीं ना कहीं ये लोग चुपचाप चुपचाप काटे जा रहे हैं, तब जाकर वो इस प्रकार के बयान दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
देखिए, आज कोई भी सत्ता के अंदर हो, किसी भी प्रदेश में, चाहे वो भाजपा हो चाहे गैर भाजपा हो, सत्ता में रहने के बाद आपको इतना तो समझ आ ही जाता है कि हमारी लोकप्रियता घट रही है कि बढ़ रही है।
जी जी। जी। बिल्कुल।
और आज शिवसेना को यही डर सता रहा है कि यदि गलती से प्रदेश के अंदर जो है राष्ट्रपति शासन लग जाए और प्रदेश के अंदर मध्यावधि चुनावों की नौबत आ जाए और हमें जनता की जो है दरबार में जाना पड़े तो 20 विधायक भी जिताने भारी पड़ जाएंगे।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
राहुल गांधी और ये वही साहब हैं जो वीर सावरकर को भारत रत्न दिलाने की बात कर रहे थे, पर अब कैसे दिलाएंगे?
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
क्योंकि अब तो जो सेक्युलरिज्म का बुर्का पहन लिया है और 10 जनपद पर भी जो है तुष्टिकरण की राजनीति चमकानी है, शरद राव पवार को भी खुश करना है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
अरे भैया, जनता को खुश करने आए थे और खुश करने लग गए 10 जनपद वाली अम्मा और शरद पवार को।
हम्म।
तो जिसको जनता की सेवा करनी थी अब वो 10 जनपद और शरद पवार की सेवा करेगा तो उसको समझ आ गया कि हमारी जड़ें जो है नीचे से कट चुकी हैं और अब जनता की अदालत में जाना पड़ेगा।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो क्योंकि उनको आने वाला भविष्य दिख रहा है।
जी जी।
आप उनकी डेस्परेशन देखिए।
हम्म।
दशहरा क्या है?
हम्म।
दशहरा हिंदुओं का एक ऐसा पवित्र त्योहार है जिसमें जो है हम असत्य के ऊपर सत्य की विजय को जो है सेलिब्रेट करते हैं।
हम्म हम्म।
हम भगवान राम, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के शौर्य को जो है सेलिब्रेट करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हम अहंकारी रावण के पुतले को दहन करते हैं और उसके बाद समाज के अंदर एक जो है संदेश देते हैं कि कैसे समाज के अंदर जो है धर्म की स्थापना की जाए।
बिल्कुल। हम्म। जी।
परंतु वो उस कार्यक्रम के मंच से अगर एक मुख्यमंत्री एक महिला के लिए किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करता है, इसका मतलब आप ये समझ जाइए कि उसकी राजनीतिक जमीन खिसक चुकी है और वो उस डेस्परेशन में उलूल जुलूल बयान देने को मजबूर हो रहा है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा निवाला है, ना उगल सकते हैं ना निगल सकते हैं।
हम्म। जी जी।
तो ये आज जो शिवसेना के लिए परेशानी का सबब बन गई है ये हॉट सीट, क्योंकि गर्म तवे पे जो शरद पवार ने इनको बिठा दिया है, तो उठूं तो समस्या, बैठूं तो समस्या।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो आज महाराष्ट्र की जनता जो है इस पल का इंतजार कर रही है कि देश की सरकार जो है लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को तार तार करने के जो है आरोप में इस सरकार को उखाड़ फेंके, यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगाए और यहाँ पर जो है मध्यावधि चुनाव हो, ताकि जो है एक जनता के बहुमत की सरकार, आप एक गठबंधन में गए, नरेंद्र मोदी के नाम से जो है आपने वोट मांगा और जाके सोनिया गांधी के साथ सरकार बनाते हैं, आप हिंदुत्व की ठेकेदारी करते हैं और उसके बाद दशहरे के स्टेज से बोलते हैं कि जब हमने बाबरी मस्जिद तोड़ी, अरे भैया बोलने से पहले सोच तो लो कि रात को आठ बजे सोनिया मैडम का फोन आ जाएगा कि तूने बा, तुमने बाबरी के बारे में ऐसा क्यों बोला।
बिल्कुल। हाँ। हम्म। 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 जी। हम्म। जी। जी।
अब जब जब जिसके रहमो करम से सरकार चल रही है, आपको जो है कराची को भी खुश करना है, दुबई को भी खुश करना है, इटली रोम को भी खुश करना है, तो कम से कम इस प्रकार के जो है हास्यास्पद बयान ना दें।
बिल्कुल। बिल्कुल।
कम से कम जिनको खुश कर रहे हैं एटलीस्ट उन्हीं को खुश कर लें, क्योंकि तुम्हारी सरकार आज नहीं तो कल तो गिरनी ही गिरनी है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल जी, देखिए आपने यहाँ पर एक बात कही, मैं उस पर ही एक सवाल करना चाहूँगी। आपने कहा कि BJP और शिवसेना का गठबंधन महाराष्ट्र में तो अब नामुमकिन ही है, लेकिन इससे पहले जब महाराष्ट्र के गवर्नर ने शिवसेना को सेक्युलर सरकार बोल दिया था, तो Amit Shah ने कहा था कि अपने शब्दों पर कंट्रोल रखना चाहिए महाराष्ट्र के गवर्नर को। वहीं जो फडणवीस जी हैं वो संजय राउत से मीटिंग करते हैं, बंद कमरे में बोलते हैं कि सामना मुखपत्र के लिए उनकी मीटिंग थी, तो इन सब का क्या कनेक्शन हो सकता है? कहीं कोई प्रोपेगेंडा तो नहीं है BJP का?
देखिए, अब BJP इसमें क्या कर रही है, ज़्यादा स्पष्ट तरीके से BJP के प्रवक्ता इसको बता सकते हैं, परंतु जो आपने सवाल किया ये कहीं ना कहीं प्रदेश और देश की जनता के मन में एक शक पैदा करता है कि फडणवीस साहब ने एक ऐसी सिचुएशन में जो है संजय राउत जैसे नॉटी आदमी के साथ वो मीटिंग करने का दुस्साहस क्यों किया?
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि आज जिस प्रकार की राजनीति महाराष्ट्र की सरजमीन पर हो रही है, वो जो वो जो व्यक्ति है, वो व्यक्ति तो अपने साथ बिठाने लायक व्यक्ति नहीं है।
जी जी। हम्म। जी जी।
जिस प्रकार की वो गुंडई भाषा का इस्तेमाल करता है, मुझे ये ये समझते हुए भी जो है परेशानी होती है कि वो हमारे देश के उच्च सभा के अंदर जो है सांसद है।
जी। जी।
यदि इस प्रकार के लोग इस देश की राजनीति में रहेंगे, ऐसे सड़क छाप गुंडे इस देश की राजनीति में रहेंगे, तो कभी भी देश की जनता को न्याय नहीं मिल सकता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वो कहीं ना कहीं एक परसेप्शन जनता के मन में, शक जनता के मन में क्रिएट करता है कि वो ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि एक अलग ही तपिश है महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स में और जिस गर्मी में, जिस जिस पॉलिटिक्स की गर्मी में वहाँ की जनता झुलस रही है और ऐसे में जब देवेंद्र फडणवीस एक मुख्यमंत्री के होते हुए जहाँ मुख्यमंत्री मातोश्री के अंदर अपने आप को कैद करके रखता है, वहाँ देवेंद्र फडणवीस विपक्ष के नेता होते हुए जाके किसानों से मिल रहे हैं, कोविड के मरीजों से मिल रहे हैं, ऑन ग्राउंड जो काम कर रहा है विपक्ष का नेता कर रहा है और मुख्यमंत्री जो है वहाँ बैठकर अंदर जो है कभी आ, किससे मीटिंग कर रहे हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे।
हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल। जी।
तो अगर प्रदेश का नेतृत्व नकारा हो गया तो वो एक आपके लिए पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटी थी जनता के मन में जो है उस चीज को स्टैब्लिश करने की कि हाँ कि जो जन सरोकार के मुद्दे हैं वो भाजपा ही जो है उठा सकती है और उन पर कोई एक एक्शनेबल जो है प्रोग्राम ला सकती है।
हम्म। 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 जी, जी। हम्म। बिल्कुल।
पर वो जो मीटिंग हुई वो निश्चित रूप से जो है प्रदेश और देश की जनता को हतोत्साहित करने वाला था।